Hello friends and welcome to my channel Deeps Kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू बीन्स की सब्ज़ी, जो खाने में तो बहुत ही टेस्टी होती है, साथ ही हेल्दी भी होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए मैंने 250 ग्राम के करीब बीन्स ली हैं। बीन्स को मैं अच्छे से वॉश करके यहाँ पर मैंने इसके जो रेशे हैं साइड से, वो सारे रेशे मैं हटा लूँगी। उन रेशों को मैं साइड से दोनों तरफ से निकाल लूँगी। और ये काम अगर हाथ से करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर आप नाइफ़ यूज़ करना चाहते हैं, चाकू यूज़ करना चाहते हैं तो चाकू भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसको निकालने के लिए, रेशे को हटाने के लिए मैं हाथ से ही इसको तोड़ तोड़ के थोड़ा थोड़ा पीस जो है इसका निकाल निकाल के तोड़ तोड़ के मैं इसके जो रेशे हैं वो साइड से दोनों तरफ से निकालती चली जाऊंगी। ये देखिए किस तरह से थोड़े थोड़े जो रेशे हैं इसके निकलते जा रहे हैं। इस तरह से मैं रेशों को निकालती जाऊंगी और इनको बीन्स को काटती चली जाऊंगी। चाकू से भी कर सकते हैं ये काम। चाकू से भी अगर आपको इजी लगता है करना तो आप चाकू से कर सकते हैं। मुझे हाथ से तोड़ना आसान लगता है, इसलिए मैं हाथ से ही तोड़ रही हूँ। इससे जो है ये बीन्स भी टूट जाएगी और जो रेशे हैं वो अगर कहीं छोटे भी रह जाएंगे तो वो भी हाथ से निकल जाएंगे। ये देखिए इस तरह से मैं सारे रेशे जो हैं निकालती चली जाऊंगी और बीन्स को जो है छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ती चली जाऊंगी। देखिए किस तरह से जो है ये रेशे निकल गए हैं, आसानी से निकल रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आ रही है निकलने में। और जो मेरी बीन्स है वो भी साथ-साथ टूटती चली जा रही है। ये देखिए सारे रेशे इस तरह से निकल जाएंगे और जो बीन्स है वो अच्छे से रेशे रहित हो जाएगी, जिसमें रेशा बिल्कुल भी नहीं होगा। और इसी तरह से मैं बाकी जो बीन्स हैं वो भी तोड़ लूँगी। ये देखिए मैंने सारी बीन्स तोड़ ली है। अब इसको मैं चाकू की हेल्प से, बची हुई जो बीन्स है थोड़ी सी, उसको मैं चाकू की हेल्प से तोड़ रही हूँ। इसको चाकू से काट लूँगी मैं। ये भी जो है इजी है, एक साथ ज़्यादा बीन्स जो है आप काट सकते हैं। जैसा आपको कन्वीनियंट लगे, जैसे आपको इजी लगे आप वैसे करिए। मैंने थोड़ी सी जो है बीन्स वो हाथ से तोड़ी है और थोड़ी सी बीन्स जो है उसको मैंने चाकू से काट लिया है। यहाँ पे मैंने पैन में लिया है फोर टेबल स्पून के करीब मैंने लिया है यहाँ पे ऑयल। ये मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। आप अगर मस्टर्ड ऑयल लेना चाहें तो वो भी ले सकते हैं, या जो ऑयल आप खाते हैं आप वो ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है दो पिंच के करीब यहाँ जीरा लिया है और दो ही पिंच के करीब मैंने यहाँ पे लिया है हींग। इनको मैंने थोड़ा सा चटका लिया है और उसके बाद मैंने यहाँ पे लाल मिर्च डाली है। हाफ टी स्पून के करीब लाल मिर्च है, वन टीस्पून यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है मैंने।
हल्दी डाली है हाफ़ टी स्पून नमक जाएगा वन टीस्पून के अकॉर्डिंग। ये जो है आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे वन टीस्पून डाला है। आप जैसा पसंद करते हैं नमक, तेज़ या हल्का, उसके अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। सभी मसालों को मैं जो है उसमें ऑयल में थोड़ा सा चला लूँगी, जिससे जो मेरे मसाले हैं वो अच्छे से भुन जाएँगे। मसालों को मैंने अच्छे से भून लिया है। ज़्यादा टाइम नहीं लेता, फटाफट हो जाते हैं। और यहाँ पर जो मैंने बीन्स हैं, इसको एक बार और वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद बीन्स को जो है मैं यहाँ पे सभी बीन्स को थोड़ा थोड़ा करके मैं मसाले में डाल दूँगी। ये बीन्स जो है उसको मैंने मसाले में डाल लिया है। और यहाँ पर बीन्स के साथ मैंने यहाँ पर आलू भी लिए हैं। आलू मैंने यहाँ पर लिए हैं, दो मीडियम आलू लिए हैं, उनको मैंने काट लिया है। आलू को मैंने उस शेप दी है, वो शेप है ट्रायंगल की, जैसा आप पसंद करते हैं आप वैसा यूज़ कर सकते हैं, वैसे ही आप अपने अकॉर्डिंग काट सकते हैं। यहाँ पर मैंने ट्रायंगल शेप में काटा है आलू को और यहाँ पर मैंने आलू को भी डाल लिया है। ट्रायंगल जो शेप है वो थोड़ी सी अच्छी लगती है देखने में, बाकी अगर आपको जो पसंद है आप उसी के हिसाब से काट सकते हैं आलू की शेप। यहाँ पे मैंने आलू और बीन्स को दोनों को मसाले में डाल लिया है। एक से दो मिनट मैं इसको मसाले में भून लूँगी, जिससे कि जो मसाला है वो अंदर तक चला जाएगा। और अब इसको मैं पैन को ढक करके मैं इसे पकाऊँगी। बहुत जल्दी बन जाने वाली recipe है ये। मुश्किल से दस से पंद्रह मिनट लेती है ये सब्ज़ी बनने में। ये देखिए, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी डाला है, जिससे कि जो मेरी सब्ज़ी है और मसाले जो हैं वो नीचे ना लग जाएं, और इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाला है। मेरी सब्ज़ी बनके तैयार है। यहाँ पे मैंने डाला है हाफ़ टी स्पून के करीब मैंने आमचूर पाउडर डाला है। गरम मसाला डाला है मैंने हाफ़ टी स्पून। और ये देखिए मैंने इन दोनों को अच्छे से सब्ज़ी में मिक्स कर दिया है। मेरी सब्ज़ी ऑलमोस्ट बनके तैयार हो गई है। अब मैं जो है इसको चेक भी कर लूँगी साथ में कि मेरी सब्ज़ी जो है वो बन गई है। यहाँ पे मैंने एक आलू को काट के देखा है, ये देखिए बिल्कुल मेरी सब्ज़ी बन गई है। आलू भी रेडी हैं और बीन्स भी बन के तैयार हैं। झटपट बन जाने वाली recipe है फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। अब हम इसे सर्व करेंगे। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपकी भी सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनी है या आप किस recipe से बनाते हैं बीन्स आलू की सब्ज़ी। Thank you, bye.